हेलो दोस्तो सलाम नमस्ते मैं हूँ आपका दोस्त सेरू राना हमारी यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तो हम आज आपके लिए लेकर आए हैं आम के आम गुठलियों के दाम जेना दोस्तो आम का जूश आम का सेख सब जूशों से मंदा पड़ता है सबसे कम खर्च वाला होता है आम का जूश 400 ग्राम के दो आमों से 7-8 गिलास जूश के बनाई जा सकते हैं दोस्तो यह है एक नैचरल फ्रेश जूश बनेगा आप अपने हातों से इसको बनाओगे महमानों के लिए या अपने यूज के लिए अब घर में बनाईए सबसे कम खर्च में आम का नैचरल और पोश्टिक जूश तो चली दोस्तों सुरू करते हैं आम का जूश आम का सेक बनाने के लिए हमारे पास एक मिक्सी होने चाहिए जो लगबग सभी घरों में होती है देखिए दो आम मैंने उठाए हैं इन दो आमों का जूश मैं आपको बना कर दिखाऊंगा एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ गिलास मेरे पास हैं देखिए मैं आपको एक गिलास उठा कर दिखा रहा हूँ इस साथ ग्लास मेरे पास हैं और दो आमों से हम जूस बनाएंगे इसके लिए मैं अमूल का दूद यूज करने वाला हूँ आप कोई भी दूद यूज कर सकते हैं जो आपके पास घर में हो देखे मैं इसको काट लेता हूँ और मुझे एक गिलास दूद इसमें से निकालना है एक गिलास दूद मैं इसमें से निकाल लेता हूँ देखे ये लगबग धाई सो ग्राम का गिलास होगा जो आदा पैके इसमें से आ जाएगा ठीक है और इसके बाद में देखे मैं इसको एक खारी बतल में मेरे पास जग है मैं इसमें इसको डाल लेता हूँ और इसमें मुझे दो गिलास पानी के डालने देखे दो गिलास मैं इसमें पानी के डाल लेता हूँ अमूल का दूल गाड़ा होता है इसमें दो गिलास पानी चल जाएगा ठीक है अब मैं जग को लेके और इसमें दो आम जो मेरे पास है मैं इनको इस जग में काट लेता हूँ यह जग लगबग दो लिटर का होता है जो सुझाता मशीन का है इसमें लगबग दो लिटर जूस हम त्यार करेंगे जिस शेहम साथ से आठ गिलास जूस का हमारा हो जाएगा ठीक है क्या इए मैं अम काट रहा हूँ मैंने हम पहली सख्रूल के रहा था क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है कि इसलिए मैंनें झाल पास यह बना ऑव पर स्कूल चीम अब इसको नीच उताल लिता हूँ और अब मैं चिनी डालता हूँ लगबग 200 ग्राम चीनी होगी तो यह चीनी का टेश्ट बहुत अच्छा होता इसलिए चीनी ही डाले मिठे के लिए ठीक है अब इसको मैं थोड़ा चला देता हूं इसको घुमा देता हूं अब थोड़ा निक्स हो जाएगा ठीक है और इसके बाद में हम लाते हैं बरप देके बरप हमें डालनी है इसमें लगबग 400 ग्राम के करीब बिसमें बरप डाल देते हैं यह हमारा जगा पूरा भर जाएगा ठीक है अब इसको दुबारा से मिशिन के उपर रक कर और थोड़ इसमें बहुत टेश्ट लगेगा आपको क्योंकि इसके अंदर अमूल का जूस दूद है और चीनी डाली है हमने और सब कुछ नैचुरल है आपने अपने हाथ से इसको बनाया है देखिए मैं साथ ग्लास एक दो तीन चार पांच छे और एक यह साथ और अभी जूस ग्लास जूस के बन जाते हैं हमारे ठीके और यह ग्लास लगबग 200-300 ग्राम का होता है देखिए मैं आपको गिनके निखाता हूँ यह साथ ग्लास जूस के बन चुके आपके अब महमानों को खिलाईए आप खाईए और मस्तिस रही और बहुत ही मंदा जूस आपको इससे मंदा ज बटन भी दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर अप्डेट आपको मिलती रही तन्यवाद दोस्तों